कि चलिए आज मैं आप लोग के साथ बहुत ही कमाल की रेसिपी सेयर करने जा रही हूं जो टेस्टी के साथ साथ बहुत हेल्दी भी आए क्योंकि हम इसे गेहूं के आटिस से बना के तयार किया हैं तो देख किस बात की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं कि उर्भी यहां पॉरग आट लिए धाने एक डालेंगे इस में के देख समुझाने छाना हाँww करणे हम आपके हम एक डालका काटोरी सोजी लिए हैं इसको भी इसमें डाल देंगे है जब चमच घी उसमें हम और अइड कर दे रहें और सबको अच्छuster से लिकस करेंगे सिसे यूठाई से मुटस कड़ने देखेंगे बहुत अच्छे से मुठी बढ़न जा रहा है जएवह लिए कर्डोध संथ सब्सक्राता ज़ने हैं इसमें डालेंगें यूठी हैं क्योंकि हमारे रेसीपी में चीनी खड़ी खड़ी दिखीगी तो बहुत अच्छा लगेगा खाने में अब जमोयन करके हम आटा रखे थे उसमें दूध और चीनी का मिस्वन थोड़ा-थोड़ा डाल के हम इसे मिक्स करेंगे दूध और चीनी के साथ हमरा आटा अच्छे से मिक्स हो चुका कड़ो नहीं पनाना है इसे सहीं फरफरा रहने देंगे अब इसमें डालेंगे हम आधी शोटी चमच इलाइची पाउडर इसे टेस्ट बहुत अच्छा आता है और चार चमच के बराबर डेसी केटेड हम लाटा इस वाटा चलेंगे और लडू को कि अपटियफ अलगो फिर रख सकते हैं कि उसपां बैलाटा चलाओ को तो च्याश्य को नहीं है त्युक्त आंच हैं एक पस्टियफ सब्सक्राइब हो दूटा पर चाहिए नियों कुकिं यह फोऊनल कड़ी देलेगे ताधि इ इससे साइतो इसे हो है कि काट लेंगे लिखिव कि इतना अज़ानी से नि-कल जाता याए सब ही को कहा सब कर सकंद हम गज़ीह मुझन हम तियारी कर लिए है कि इसे हम पलड देंगे देखिए कि इतना अच्छा गोर्डन कलर आ चुका इसे एक जारे में हम निकाल लेंगे ताकि इसका एक्स्ट्रब है सब निकाल जाए इसे एक फिलेट में रखेंगे तो यह लीजिए हमारा माज़दार से आटा बिस्कुट बन के तियार हो चुका लग रहे हैं कितना यमीक है कितना क्रंची बना है आप इसका अलाज सुन सकते हैं एक दम बिस्किट के जैसे आप एक बार यादि ऐसे बिस्किट घर में बनाईएगा तो स्वाभी को बहुत पसंद आएगा यदि आप लोग को हमारे वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक करें शेयर करें जो लोग हमारे चैनल पर नहें हैं वह प्लीज करें